प्यारे प्यारे बच्चों कैसे हो आप सब पढ़ाई हो रही है अच्छे से है ना चले अब आज हम लोग सीखेंगे कि हम लोग डा कैसे लिखते हैं डा से क्या होता है डा से डमरू और क्या होता है डा से डा से डलिया देखा है ना देखें अब पहले कैसे हम लिखेंगे एक सीधी रेखा एक खड़ी रेखा फिर सी और ये फिर उल्टा सी ये क्या बन गया हमारा डा डा से डमरू फिर ये खड़ी रेखा आधा सी और ये उल्टा सी ये क्या बन गया हमारा डा से डमरू देखा आपने कैसे लिखते हैं एक बार हम फिर से देखेंगे सीधि रेखा, खड़ी रेखा, फिर सीधा सी और फिर ये उल्टा सी ये क्या बना हमारा डा, डा से डमरू अब हम इसको आपको यद पोड़ पर लिखकर दिखाएंगे so यहाँ पर पहले हम क्या कीचेंगे ऐसे लाइन कीचेंगे जैसे आपकी कॉपी में होती है ठीक है तो यहाँ पे अब हमने क्या लिखा दासे डमरू दासे डलिया फिर यह देखिए दासे डमरू दासे डलिया ठीक है फिर एक सीदी लाइन ये और ये फिर एक सीदी लाइन ये और ये ठीक है तो क्या हुआ ड से डमरू और ड से डलिया अब हम बना कर दिखाएंगे आपको कि डमरू कैसे बनाया जाता है बहुत आसान है ये कैसे पहले हम क्या बना लेंगे एक्स बना लेंगे एक्स बनाना आता ना सबको ये देखे एक्स बनाया फिर ये इधर से एक गोला बनाया सेमी सरकल फिर इसको इधर से एक और गोला बनाया ऐसे इधर से किया ये सेमी सरकल बनाया फिर इधर से भी हमने इसको जोड़ के एक और सेमी सरकल बना दिया ठीक फिर हमने यहाँ पर ऐसे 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 लाइन ड्रॉ कर दी दा से डमरू ठीक और दा से क्या होता है दा से डलिया ये देखिए डलिया हम क्या यूज करते हैं डलिया में सब्जी रखते हैं फल रखते हैं फूल रखते हैं ये क्या बन गई हमारी दा से डलिया ये देखिए और यहाँ पर हम लिखेंगे डा थीक है आप सब बच्चे इसको अपनी comment में बनाएंगे बहुत आसान है ना ये और इसमें color करेंगे, रंग करेंगे ठीक है और आप लोग डा लिखने की भी practice करेंगे और डा से पहلे भी जतने अकशर आपको सिखाए हैं वो सब भी आप लिखने की ट्रैक्टिस करेंगे ठीक है बच्चों फिर हम लोग मिलेंगे बाबाई